हाई फ्रेंड्स आप सभी को सस्मिता की चैनल घर घर आने में स्वागत है मैं आज आप लोगों को एक वीडियो दिखाने जारे हूं जो कि मैं हमारा एक घर लिये हैं घुबने सुर्थ खंडगिरी में ट्राइडेंट गेलेक्सी में जहांपर कि हमारा नया घर है मैं आपको दिखाओंगी वह रूम अभी चलिए जलते हैं यह देखिए उसका इंट्री आ रहा है गेट है गेट का अंदर हम लोग जाएंगे अभी चलिए अंदर चलते हैं यह देखिए यह मंदीर एक है साइबाबा का मंदीर है जो की एंट्री करने के टाइम साइड में ही आप फास्ट मंदीर ही आता है तो अभी मैं आपको मंदीर भी दिखा दूंगी यह देखिए मंदीर हम लोग रात को गए थे तो थोड़ा अंधेना है यह साइबाबा कामंदीर है बहुत सुन्दर मंदीर और इंठ्रंस में ही एक कनेश्ची का मुर्ती है और बहुत अच्छा लग रहा है बहुत पीश्पूल है मंदिर और बहुत ही अच्छा और आट्रेक्टिव मंदिर है जलें चलते हैं हमारे फ्लाट के तरफ झाल झाल अभी चले अंदर चलते हैं रूम के अंदर यह देखिए एक ट्रीबेस के का फ्लाट है और यह लिविंग डूम है यहां पर है यह एक बेट्रूम झाल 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 यहां पर एक बात्रूम है जो कि उस बेट्रूम के साइड में ही है यह जो क्याल झाल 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 है और ये बाहर एक भी बेसिन है बात्रून से बाहर एक बेसिन है यहां पर और एक ये बेडरूम है और इसमें अटाच बात्रूम है और ये उसका अटाच बात्रूम है अटाच बात्रूम है और ये मास्टर बेडरूम है मास्टर बेडरूम में ये वाला इसका अटाच बात्रूम है और यहां पर एक बालकोनी दिया हुआ है जो और यहां पर हम लोग एक कौबड बनाए हैं जो कि आपेले नहीं दिया हुआ था हम लोग बनाए हैं सामान लखने के लिए कौबड तो चाहिए बहुत जरूरी होता है तो इसलिए ये बनाए हैं जर बनाए हिए जर बनाए हैं जर खाल रहाँ हैं जर बनाए हैं जर एक्लिए बनाए हैं और मास्टर बेट्व के सामने ही किचेन है और यह किचेन है किचेन में भी हम लोग इंटिरियर करवाए है और यहां पर एक बालकोनी है जो कि किचेन को पास है और यहां पर एक श्टोर रूम है इसे श्टोर रूम भी कर सकते हैं या पुजाग का घर भी बना सकते हैं हुआ इसे लेघ जाओ आपाँ पास बंपतने जाओनना इसे क्चेन को तुश mentor पास है व茹।्ड़ के आपद duties known as no और किचेन को भी मोडूलर किचेन बनाए है है किचेन बनाए है और यहां पर मैं पूरा घर दिखा रही हूं देखिए पूरा रूम दिखा रहे हैं और यहां पर लिविंग रूम को लगे बालकोनी है जो मैं दिखाई नहीं थी अभी दिखा रही हूं कि लोने के लोने थाई रही हूं पूई हुई खटओगब विखा रही हुई। और हमारे फ्लाट के सामने ही स्विमिंग पूल है जो की दो स्विमिंग पूल दिया हुआ है एक बड़े लोगों के लिए और एक बच्चों के लिए और यहां पर एक आडिटोरियूम दिया हुआ है कुछ प्रोग्राम होगा तो यहां पर होता है कर दो यहां पर एक बच्चों के लिए कहता है और यहां पर कॉमुनिटी हल्वे जहां भी कुछ पाटी होता है तो यहां होता है इसके चारो तरो बहुत सारे पेड़ लगे हैं अच्छे से मेंटेन भी किये हैं बहुत अच्छा लग रहा है और ऐसे ही है हमारा फ्लाट अब लोगों को कैसा लगा जरूर बतायेगा कॉमेंट बोक्स पे अगर अच्छा लगा तो लाइक किजिएगा अगर नए ही मेरे चैन झाल झाल झाल